सबसे तीखे सवाल जिसका देना पड़ेगा जवाब, सामने बैठी शख्सियत का हर राज होगा बेपर्दा। aaj tak की पॉलिटिकल इन्वेस्टिगेशन टीम इंटरोगेट कर रही है देश के दिग्गजों को। आज की पीआईटी की मेंबर हैं Shweta सिंह, Anjana ओम कश्यप और Neha बाथम, और इनके सामने हैं अमरावती की सांसद navneet rana।
Navneet Rana जी, जब आप 2019 में चुनाव जीत कर आई तो आप निर्दलीय सांसद बनकर आई थी, लेकिन शिवसेना का कहना है कि आप नकली हिंदुत्ववादी हैं। जब जय श्री राम के नारे बीजेपी संसद में लगा रही थी तो आपको ऐतराज था, लेकिन अब आप Hanuman Chalisa मातोश्री के बाहर जाकर पढ़ना चाहती हैं, मतलब आप बीजेपी की बी टीम हो गई हैं। आपका जवाब?
मुझे लगता है मैं निर्दलीय चुन के आई थी, निर्दलीय हूँ। और कौन असली है और कौन नकली है, अगर वो किसी को ठेकेदारी दे दी है तो वो शिवसेना नहीं बताएगी कि कौन असली हिंदुत्व है, क्योंकि आज तो उनके बैनरों पे लग रहा है कि वो असली और वो दूसरे नकली हैं। तो उनको उनकी सुनने के लिए या वो सर्टिफिकेट साइन करके नहीं देंगे कि कौन असली हिंदू और नकली है। झगड़े तो उनमें हो रहे हैं असली नकली के। और रही बात सभागृह की, हमारे लोकसभा की, जब मैंने कहा था कि कोई भी नारे इस लोकसभा के अंदर नहीं होने चाहिए, फिर वो पर्टिकुलर एक नहीं था, क्योंकि एक आवाज यहाँ से आती थी, दूसरी यहाँ से निकलती, तीसरा काउंटर यहाँ से होता था। तो मुझे लगता है वो सभागृह पार्लियामेंट में जाकर लोगों की समस्या की आवाज उठनी चाहिए, ना कि ये नारे। ये मेरे वाक्य थे। और आज मैं उठ के आई हूँ, मैं हिंदुस्तान की बेटी हूँ, और मैं आज हिंदुत्व दिखाने के लिए नहीं, आज मेरे पास वो आवाज और वो मुकाम है जहां पर लोग मेरी आवाज सुनते हैं, तो वो चीज का बाहर ला के लोगों के बीच में रखना ये मेरा कर्तव्य है और मैं करूंगी।
नहीं, पर एजेंडा बीजेपी का लगता है, इसीलिए लोग पूछते हैं कि navneet rana के मन में ऐसा तो नहीं है कि अभी निर्दलीय लड़ी हूं लेकिन बीजेपी ज्वाइन कर लूं।
अच्छा, हिंदुत्व का एजेंडा बीजेपी का है? मुझे लगता है हिंदुस्तान में रहने वाला हर एक व्यक्ति हिंदू धर्म को मानने वाला है। और मुझे लगा, मुझे खुशी है कि अगर ये एजेंडा बीजेपी लेके बहुत सालों से काम कर रही है, तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि जो मंदिर में जाता है वो सिर्फ बीजेपी के एजेंडे पे काम करता है।
तो फिर आप फडणवीस जी की इतनी तारीफ क्यों कर रही हैं? आप कह रही हैं कि उन्हें होना चाहिए सीएम।
मुझे लगता है पांच वर्षों में, पांच सालों में जो देवेंद्र साहब ने हमारे Maharashtra में काम किया, श्रूड की राजनीति नहीं की, विकास की राजनीति उन्होंने की, बेरोजगारों को रोजगार देने का काम किया, किसानों को मदद करके उनके हाथ मजबूत करने का काम किया, और एक भी डिपार्टमेंट ऐसा नहीं है जब घाटे में था, सभी को आगे बढ़ाने का काम किया।
तो नवनीत जी, किसानों का मुद्दा उठाती ना आप, विदर्भ में किसान मर रहे हैं, महंगाई है, बेरोजगारी है, Hanuman Chalisa इससे आम आदमी का भला हो रहा है क्या? आप आज ही कह के आई हैं कि जिस तरीके से Uddhav Thackeray को काम करना चाहिए था, महंगाई का मुद्दा हो, बेरोजगारी, विदर्भ के किसान कभी वो झांकने नहीं गए, वहां देखने नहीं गए क्या हाल है, आप खुद ही मुद्दे लेके, आप तो जनप्रतिनिधि हैं।
मैं तो लड़ती हूँ, उसी के लड़ाई में हमारे जो विधायक है Ravi Rana जी, तीन बार किसानों के मुद्दों पे जेल में जाके आए हैं और दस-दस मुझे लगता है कि इस दिवाली में भी हमने आ, किसानों के मुद्दे पे नौ दिन रवि जी जेल में रहकर उनकी मांगे नहीं मानी गई Uddhav Thackeray के तरफ से करके वो जेल में सिर्फ किसानों के मुद्दे पे थी।
नहीं तो इस बार Hanuman Chalisa क्यों?
हमने बोला इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट जो लोड शेडिंग चल रही है Maharashtra में उसको 50 परसेंट रिलीफ करे। लोड शेडिंग लोड शेडिंग का मामला आया है और सभी कोविड के बाद अपने अपने घरों के बिल भरने के पोजीशन पे नहीं थे, उसमें 50 परसेंट रिलैक्सेशन मैंने मांगा था। तब भी हमने आंदोलन किए, तब भी हमने आवाज उठाई। आज बेरोजगारी तीन गुना ज्यादा मेरे Maharashtra में है, मुख्यमंत्री उस पर बात क्यों नहीं करें? वो मेरा सवाल था उनको, उस पर चिंता दिखानी चाहिए थी।
तो उसी पर आंदोलन जारी रखती ना जब तक आपको
हम करेंगे, पर मेरा धर्म जो सिखाता है उसे, उसके लिए भी लड़ना मेरी आ, मुझे मेरा कर्तव्य है।
धर्म ये सिखाता है कि आप जय श्री राम का ये अंग वस्त्र पहनिए, उसी से आप असली नकली हिंदू साबित हो पाएंगे।
हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट। असली नकली तो ये Uddhav Thackeray दिखा रहे हैं जिनके बैनर पे।
ये Uddhav Thackeray से आपकी समस्या क्या है नवनीत जी?
Uddhav Thackeray से समस्या यही है, जो Uddhav Thackeray जी दो वर्ष मुख्यमंत्री कार्यालय में जाते नहीं है तो वो Maharashtra को किस दिशा में लेके जा रहे हैं, ये समस्या है।
कोविड के समय।
मुझे कोविड हो या नहीं हो, प्रधानमंत्री जी नहीं घूमे, गृह मंत्री नहीं घूमे, देवेंद्र साहब नहीं घूमे, हम लोक प्रतिनिधि नहीं घूमे, हम हर क्षेत्र में, हर हॉस्पिटल में, हर लोगों को जहां हमारी जरूरत थी एज ए लोक प्रतिनिधि हम हर जगह पहुंचे।
और बाला साहेब के बाद कोई शिवसैनिक ही नहीं हुआ, ये तो बहुत बड़ी बात आपने कर दी है आज।
Uddhav Thackeray क्यों नहीं पहुंचे? कोई हुआ ही नहीं, हो भी नहीं सकता है। जो स्टेज पे खड़े होके बोलते हैं कि मंदिर जाना जरूरी नहीं है, Hanuman Chalisa पढ़ना जरूरी नहीं है, तो बाड़ा साहब के विचार कहाँ रहेंगे? बाड़ा साहब को कभी जरूरत नहीं पड़ी कि मैं हिंदू।
लेकिन Uddhav Thackeray अब Uddhav Thackeray अब कह रहे हैं कि अगर कोई इस तरह से Hanuman Chalisa पढ़ता है तो अपने घर में पढ़े, लेकिन अगर मातोश्री की तरफ वो आएगा तो हमें बाला साहब के अंदाज में लोगों को सबक सिखाना आता है।
अंदाज तो मेरे बाड़ा साहब के साथ चले गए हैं, वो तो चले गए।
चले गए और इसीलिए आप ललकार रही हैं कि चुनावी मैदान में आओ।
अंदाज रहता, अंदाज रहता तो वो कभी पद में ही नहीं बैठते, क्योंकि बाड़ा साहब ने कभी पद के लिए काम नहीं किया।
वो चुने हुए मुख्यमंत्री हैं Uddhav Thackeray, Shiv Sena के लिए जनता ने वोट किया है। आप कह रही हैं चुनावी मैदान में मेरे सामने आओ, कैसे मुकाबला करेंगे?
मुझे लगता है वो जो, मुझे लगता है कैसे मुकाबला करेंगे, जैसे मैं आज मुकाबला करके आई हूँ। मोदी जी की लहर 2014 में थी और सुनामी 2019 में थी। अगर सुनामी में अगर इंडिपेंडेंट इंडिविजुअल चुन के आ सकती हूँ, Uddhav Thackeray गली घूमकर लोगों की समस्या अगर जानेंगे तब जाके चुन के आएंगे।
मोदी जी के आप फैन लग रही हैं आज मुझे।
हंड्रेड परसेंट, क्योंकि जितनी उम्र है मेरी, उस उम्र में जितना मैंने भारत को ग्रो होते देखा है और भारत के हित में काम करते हुए देखा, वो सिर्फ मोदी जी को देखा है।
फिर भी बीजेपी ज्वाइन नहीं करेंगी ये कह रही है
इसलिए आज तो मैं इंडिविजुअल हूँ, आज मैं इंडिपेंडेंट हूँ और आगे भी जहां तक रहेगा मैं इंडिविजुअल से ही अपनी लड़ाई लड़ती रहूंगी।
आज। पर मोदी जी पसंद है, पार्टी के आइडियोलॉजी से आप समर्थन उसका कर रही हैं।
मुझे लगता है मोदी जी जो काम कर रहे हैं और जो दिशा दिखाने का काम मोदी जी ने ये देश को किया है, इसके पहले भी किसी ने नहीं किया और इसके बाद शायद ही, मुझे तो जहां तक पता है कि डाउट ही होगा।
तो आपकी सुई उद्धव पर ही क्यों टिक जाती है? अजीत पवार और शरद पवार पर तो आप सॉफ्ट हो जाती है, उनकी मदद से आप चुनाव जीती थी इस वजह से।
मुख्यमंत्री हैं सर। आ, पवार साहब का आपको मैं बता देती हूँ, ही इज 81 82, अस्सी साल में अगर एक व्यक्ति कोविड में भी घर पे बैठते नहीं है, हर डिस्ट्रिक्ट में जाते हैं, किसानों के हालचाल पूछते हैं, बेरोजगारों से बात करते हैं, उनकी समस्या पूछ के लेते हैं, और मुख्यमंत्री घर से हिलते नहीं है, तो मैं कैसे उन्हें छोड़ दूंगी? जो मुख्य है हमारे Maharashtra का, अगर वो घर से बाहर नहीं निकलता तो मेरी Maharashtra की दिशा वो अच्छी आ, नहीं कर रहे हैं, क्योंकि फाइनेंशियली सबसे बड़ा राज्य पूरे देश का अगर कुछ कोई है तो वो Maharashtra है।
Uddhav Thackeray तक तो ठीक था, अब आप रश्मि ठाकरे तक पहुंच गई। आपने कहा कि सत्ता अगर चली गई और ऐसी नौबत आई कि उन्हें जेल जाना पड़े तो उन्हें समझ में आएगा। रश्मि ठाकरे वो तो चुनी हुई, वो तो चुनाव में नहीं है, उन पर हमला क्यों?
आ, मैं आपको एक बात बताना चाहूंगी, बहुत आ, मेहनत कर कर खून का पानी किया है मैंने, बहुत लाइफ में स्ट्रगल कर कर यहाँ तक पहुंची हूँ। और अगर मैंने, मुझे तो बोलते हुए भी ये हो रहे हैं, और जितनी मेहनत शायद मैंने की है, दिन में 16 घंटे काम करके ये पोजीशन पे आई हूँ। और उसके बाद अगर कोई बिना क्राइम के आपको जेल में डालता है, बिना कोई, और जब आप क्राइम करते हो तो आप माइंड से सेट हो कि I have done some crime, मुझे जाना है। आप Hanuman Chalisa के लिए आप जेल के पीछे डालते हैं, तो यही प्रश्न मेरा उनको है।
पर Navneet Rana, आपको हनु
पावर का दुरुपयोग जो तरीके से Uddhav Thackeray ने किया, Hanuman Chalisa के विरोध में जेल में डाला, और आज उनके पास पावर है करके ये दुरुपयोग उन्होंने देशद्रोह का लगा के किया। और आने वाले समय में जैसे पावर जाएगी, अगर रश्मि ठाकरे को, भाभी जी को अगर जेल के पीछे डाला जाएगा, तब मैं Uddhav Thackeray को पूछूंगी कि अब कैसा लगता है।
नहीं, किस विरुद्ध, किस चीज के विरुद्ध आपको डाला गया था?
पर जेल जेल
Hanuman Chalisa पढ़ने के लिए या फिर शांति भंग करने की कोशिश के लिए?
शांति तो मैंने भंग की ही नहीं, मैं तो 149 का पालन कर रही थी। मैं और विधायक Ravi Rana जी घर पे बैठे थे। मैंने तो प्रेस कॉन्फ्रेंस लेके बोला, how you can stop me to criticise some person who is working against Maharashtra. अरे क्रिटिसिज्म करने के लिए I am there in front of him. संविधान ने मुझे अधिकार दिया है कि वजह से मुझे देशद्रोह लगाया गया।
Hanuman Chalisa पाठ करने की वजह से आपको ये
नहीं,
हेट्रेड भी निर्माण करने का कारण नहीं बनता। 153 ए जो कलम भी उन्होंने मेरे ऊपर लगाई, दो रिलीजन में हेट्रेड निर्माण करती थी मैं, तो मेरे पे वो कलम लगती थी, वो कलम भी नहीं लगती थी because I have taken a press conference, और प्रेस कॉन्फ्रेंस से मैंने मेरा मुद्दा पीछे लिया कि मैं नहीं जाऊंगी।
लेकिन जो आरोप है वो ये है कि एक तो वही देशद्रोह का मुकदमा 124 से आप पर लगा, दूसरा ये कि आपने धर्म के आधार पर लोगों को उकसाया, कहा मुख्यमंत्री के घर पर आओ वहां Hanuman Chalisa पढ़ेंगे, तो जाहिर तौर पर आपने एक धर्म के लोगों को इंसाइट किया, तो इंसाइटिंग वायलेंस, आपने उकसाया लोगों को। ये
एक धर्म के लोगों को मतलब वो भी तो चिल्ला चिल्ला के कहते हैं स्टेज पे, मैं हिंदू हूं, मैं असली हूं, तो फिर Hanuman Chalisa से दिक्कत क्यों?
तो Hanuman Chalisa तो आप घर बैठ के भी पढ़ सकती थी, आपने मातोश्री को ही क्यों चुना?
मैंने हनुमान चालीसा मैं हर साल पढ़ती हूँ।
आप चाहती थी कि सुर्खियां बने, आप चाहती थी कि वहां भीड़ जुटे, आप चाहती थी कि कंट्रोवर्सी बने, ये सब तो आप पहले से सोच कर गई होंगी ना कि मातोश्री के आगे अगर Hanuman Chalisa का पाठ करेंगी तो ऐसे तो नहीं बचने वाली थी आप नवनीत जी।
मैं आपको बताती हूँ, हमारे अमरावती में मैं हर साल सामूहिक Hanuman Chalisa का पाठ हम सब महिलाएं बैठ के बहुत गर्दी जमाकर हम वहाँ पे हर साल करते हैं और घर में तो हम हमेशा ही करते हैं।
हम्म। अगर इतने साल से कर रही थी तो इसकी ऐसे खोल कर पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ती ना नवनीत जी।
और जो संकट संकट मुझे लगता है कि मुझे मिस्टेक नहीं होनी चाहिए।
आपके ऊपर ये भी अटैक हो रहा है कि आप पढ़ के बार बार देख के कंठस्थ होनी चाहिए थी आपको,
हाँ, मैं देख के ही पढ़ती हूँ, मैं आज भी बोलती हूँ मैं देख के ही पढ़ूंगी और आगे भी देख के ही पढ़ूंगी मैं।
तो याद कर लीजिए ना, अब इतनी बार पढ़नी पड़ेगी तो याद ही हो जाए।
मैंने तो जेल में भी एक से एक बार पढ़ी है, तो उसमें तो जो भी आप जेल से भी अगर इंफॉर्मेशन निकालेंगी तो जितनी भी जेल में अंडर ट्रायल महिलाएं थी वो भी अपने सेल में बैरिकेड में बैठ के पढ़ रही थी।
नवनीत जी, जेल में क्या हुआ? आप बहुत दुखी थी, आप बाहर निकली तो वो भावुक तस्वीरें आपकी दिखी, और दूसरी तरफ मुंबई पुलिस कहती है कि ये देखिए वीडियो, वो तो चाय पी रही थी हमारे साथ बैठ के।
और बिस्लेरी की बॉटल्स पड़ी थी, पानी की बॉटल्स
आ,
हाँ, क्या था सच, क्या था?
पड़ी थी पैकेज।
मैं मैं आपको सच बताती हूँ, जब मुझे अरेस्ट किया गया और अरेस्ट करके पुलिस स्टेशन लेके जाया गया मुझे और रवि जी को, तो वहाँ पे ये कहा कि आपकी बेल की प्रोसीजर चालू है मैडम, आप कभी वापस हमारे पुलिस स्टेशन तक नहीं आएंगी, तो आप प्लीज़ चाय लीजिए जब तक हम बेल की प्रोसीजर, because advocate थे, एडवोकेट के असिस्टेंट थे, दो एडवोकेट, तीन जने बैठे थे मेरे साथ और बेल की प्रोसीजर कर रहे हैं। वो पीरियड उस वक्त का था जब वो बेल की प्रोसीजर बोलकर हमें चाय का ऑफर किया और हम चाय ले रहे थे।
तो ये जानबूझकर किया गया,
जानबूझकर ही होगा मैडम।
आपको चाय ऑफर की गई, आपका वो जो सीसीटीवी फुटेज था वो जारी किया गया, ये सब कुछ प्लान था।
हम्म और जब मेरे वकील बोलते हैं प्रेस के सामने कि it is a bailable offence, हम सुबह कोर्ट से ले लेंगे, तब उन्होंने कहा रात में 12 बजे, पहले तो उन्होंने सबसे बड़ी मिस्टेक की, आफ्टर 6 बजे के बाद कोई महिला को पुलिस स्टेशन बिठा नहीं सकते हैं, इट is नियम, ये नियम के अंतर्गत है। 12 बजे तक बिठाया, पौने बारह बजे हमें कहते हैं कि आपको सांता क्रूज पुलिस स्टेशन लेके जाया जाएगा और वहां पे पीआई के कैबिन में आपको बिठाएंगे जहां आप पूरी रात रहिए। इमीडिएट उन्होंने हमको लॉकअप में डाला और तब पता लगता है हमें सुबह कि वन ट्वेंटी फोर ए सेडिशन का केस हमारे ऊपर लगाया गया।
वो वीडियो मांगा है आपने?
मैंने मांगा है, मैंने कहा है अगर वीडियो जाहिर करना है तो लॉकअप का कीजिए, जहां लॉकअप में छह घंटा सिक्स आवर्स मैं रात भर उसमें खड़ी थी, जहां से मेरी बैक एकिंग की प्रॉब्लम शुरू हुई। मुझे चटाई भी उन्होंने बैठने के लिए लॉकअप में नहीं दी गई। मैंने वो वीडियो मांगा है, वो वीडियो देना चाहिए सीपी ने।
आपने उसी ड्यूरेशन के बारे में कंप्लेन की थी कि आपको वॉशरूम नहीं जाने दिया, वही ड्यूरेशन था।
यस यस, वही वीडियो मैंने मांगा है कि आपने पुलिस स्टेशन का जारी किया, आपने लॉकअप का जारी करना चाहिए। रवि जी को चार क्रिमिनलों के साथ लॉकअप में रखा।
अब आप वो वीडियो लेकर कंप्लेन करेंगी?
मैं पूरे जितना भी मेरे साथ में दुर्व्यवहार ये सरकार के माध्यम से हुआ है, जो अत्याचार मेरे ऊपर हुआ है, उसकी पूरी एक व्यक्ति राज्यसभा का मेंबर है, प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोलते हैं कि 20 फुट नीचे आपको गाड़ देंगे। ये तरीके से खुला
आप भी तो उनके लिए अपशब्द बोलती हैं, आपने क्या बोलती हैं उनके लिए? आपने बोला
मैंने ये नहीं बोला आपको 20 फुट नीचे काट देंगे।
नहीं,
हमारी संस्कृति, हमारे संस्कार हमारे साथ हैं। मैं मेरी लिमिटेशन के साथ लड़ाई कर रही हूँ, मेरे विचारधाराओं को लेके लड़ रही हूँ। इसका मतलब ये नहीं हम संजय राउत की बात कर रहे हैं।
आप संजय राउत की बात कर रहे हैं, सुना देते हैं जल्दी से संजय राउत ने क्या कहा है। संजय राउत ने जो कहा है, और खास तौर पर वो आपके लिए, वो बंटी बबली आप दोनों पति पत्नी को कह रहे हैं, वो सुनाते हैं, फिर इस पर जवाब लेंगे।
बंटी एंड बबली अगर पहुंचे हैं तो हमें कोई ऐतराज नहीं है। ये जो स्टंटबाजी है, फिल्म के लोग हैं, ये फिल्मी लोग हैं, ये स्टंटबाजी या मार्केटिंग करना उनका काम है सबका। और बीजेपी को आप ऐसे लोगों की जरूरत पड़ती है अपने मार्केटिंग के लिए।
स्टंटबाजी, फिल्मी लोग, बीजेपी की मार्केटिंग, सबकी आप जरिया बन गई हैं Maharashtra में।
और बीजेपी की मार्केटिंग,
सिविक पोल्स आ रहे हैं।
बीजेपी तो नेशनल पार्टी है, बीजेपी को कब से एक इंडिविजुअल की गरज जरूरत पड़ने लगी? ये तो इंडिविजुअल की खुद की लड़ाई है, ये मेरी और मेरे Maharashtra के हित की जो लड़ाई है वो तो मैं लड़ूँगी। मुझे लगता है बीजेपी जो काम कर रही है उसके साथ मैं खड़ी हूँ, पर ये जो लड़ाई है ये मेरी खुद की और मेरे रवि जी की लड़ाई है।
एक बात बताइए navneet rana, मुझे लगता था बड़ी मजबूत है navneet rana, इतना कहा मातोश्री के सामने मैं पाठ करूँगी, जेल गई, बाहर आई, अभी आपकी आँखों में आँसू की झलक देखी मैंने जब आप बात कर रही थी उस समय का जब आप छह घंटे तक खड़ी रही हैं वहाँ जेल में।
हम्म। मुझे लगता है कि आ, कोई भी साधारण महिला या हमारे जैसी पोस्ट पे रहने वाली महिला, आप अगर ये पोजीशन पे आए हैं ना तो इसके पीछे का कष्ट सिर्फ आपको ही पता है, कोई तीसरा नहीं जान सकता है। जो कष्ट करके मैं आई हूँ कोई बाप दादा के नाम से नहीं आई हूँ, खुद की मेहनत से खून पसीना एक करके यहाँ तक पहुँची हूँ।
ये आँसू आपके टूटने के संकेत हैं।
मेरे मेरे आँसू टूटने के संकेत नहीं, ये इमोशंस है जो मेरे पीढ़ी से चलते आए। और महिला का कोई भी किसी को चौदह दिन अगर जेल में रखता है बिना कसूर के, तो कहीं ना कहीं वो दुख और दर्द अपने साथ जरूर रहता है।
क्या होता था रोज?
जैसे ही सलाखें दिखती हैं, शायद जो पिक्चरों में देखते थे हम, जो शूटिंग करते थे, और जब रियल में जब आपको सलाखों के पीछे जब वो टाइमिंग अनुसार लॉक करके जाते थे, तो दुनिया की सबसे खराब मूवमेंट वो क्षण होता था जो मैंने चौदह दिन वो जेल और लॉकअप में दिया है। मुझे लगता है कसूर किया होता तो मैं सलाखों के पीछे शान से जाती, सिर्फ भगवान के नाम के वजह से मुझे सलाखों के पीछे भेजा। Uddhav Thackeray को इसका जवाब राम भक्त और हनुमान भक्त आने वाले समय में जरूर देंगे, इसमें कोई भी शंका नहीं है।
आपकी अब भाषा ही अब बीजेपी वाली हो गई है ऐसा लगता है। और मैं ये क्यों बोल रही हूँ आपको बताती हूँ एक एक करके। आप कह रहे हैं कि Uddhav Thackeray अच्छे सीएम नहीं साबित हुए, वो नाकाम साबित हुए, तो आप उनके बाहर, घर के बाहर जाकर विरोध करती, आप नारे लगाती, लेकिन Hanuman Chalisa का पाठ करना है, इसका कोई तो औचित्य होगा ना, इसके पीछे की दलील क्या है?
संकट संकट मोचन को तभी याद किया जाता है जब संकट आप पे आता है। जब मैं जेल में थी तभी मैंने संकट मोचन को याद किया, तभी ताकत से मैं बाहर मजबूती से और निकली कि मुझे तुम इतने कमजोर मत समझो कि मैं तुम्हारे इतने अत्याचार से कमजोर होके घर पे बैठ जाऊँगी, नहीं, मैं और डबल ताकत से आऊँगी। जो संकट मेरे Maharashtra में आया, जो संकट मेरे किसानों पे आया, जो संकट मेरे बेरोजगारों पे आया, जो संकट लोड शेडिंग के माध्यम से आया, जो संकट मेरे Maharashtra के हर एक व्यक्ति पे आया है, वो संकट दूर होना चाहिए। इसलिए Hanuman Chalisa का पाठ Uddhav Thackeray के घर के बाहर, क्योंकि वो प्रमुख हैं, मुख्यमंत्री हैं वो राज्य के, इसलिए उनके घर के बाहर पढ़ना था।
आपका संकट दूर हो गया है बेल के बाद, या अभी ये लड़ाई जब तक आप जारी रखेंगी तब तक उद्धव सरकार से आप
जब तक उनके हाथ में पावर है कितना भी संकट वो मेरे ऊपर लाएं, कितना भी पावर का दुरुपयोग करे, Navneet Rana Ravi Rana थमने वालों में से नहीं है।
पर थोड़ा सा ऐसा लगा ना कि जब आपका पूरा मामला चल रहा था उस समय राज ठाकरे भी अजान के विरुद्ध Hanuman Chalisa की ही बात कर रहे थे। राज ठाकरे को लेकर क्या विचार है? वो बाला साहब की विरासत को बेहतर बढ़ा रहे हैं?
मुझे लगता है कल मुख्यमंत्री ने मुन्ना भाई एमबीबीएस का उल्लेख किया कि संजय दत्त को मुन्ना भाई में महात्मा गांधी जी दिखते थे और कुछ तो लोचा हो गया। पर सपने उनको ही आते हैं जो करने की क्षमता रखते हैं। अगर उनका सपना सच हो गया, बाला साहब ठाकरे उनके सपने में आते हैं, तुम तो ऑलरेडी फ्लॉप हो, डिजास्टर हो जाओगे, वो बात जरूर याद रखना।
एक और लोचा हुआ था आपका, जो सीटी स्कैन और एमआरआई का एक तस्वीर वायरल हो गया था, वो क्या था नवनीत जी?
यस। अरे मुझे लगता है कि अगर मैं कस्टडी में होती तो वो डिपार्टमेंट का और सरकार की डिपार्टमेंट के अंतर्गत जेल आता है, वो डिपार्टमेंट को अधिकार था, मैंने, मैं किस बेस पे हॉस्पिटल में एडमिट हूं वो पूछने का अधिकार वो डिपार्टमेंट का है।
हम्म।
बीएमसी का कौन सा अधिकार है?
नोटिस दिया है उन्होंने लीलावती अस्पताल को।
मुझे पता है जी, कल वो मेरे किचन में आके भी चेक कर सकते हैं Navneet Rana ने आज खाना क्या खाया।
वो तो उसी दिन आपके घर पहुंच गए थे, जिस दिन आपको बेल मिली थी बीएमसी के अधिकारी तो उसी दिन आपके घर पहुंच गए थे।
इस लेवल पे Uddhav Thackeray जी गिर गए हैं।
वो क्या था? क्या आप, आप समझ रही हैं कि ये कोई षड्यंत्र के तहत हो रहा है?
हंड्रेड परसेंट,
बीएमसी सिर्फ सरकार के इशारे पर काम कर रही है, बायस्ड है, क्या है आपका मानना?
hundred and one percent जी। हमारे Maharashtra में जब भी ऐसी कार्रवाई हुई है, जो भी Uddhav Thackeray के विरोध में बोलता है उसके घर तोड़ने पहुंच जाती है बीएमसी। ये पावर का दुरुपयोग कर रहे हैं। इन्होंने मुझे बेघर भी कर दिया तो रोड पे बैठकर मैं Hanuman Chalisa और इनके विरोध में प्रदर्शन करती रहूंगी और मेरे Maharashtra को आगे बढ़ाने का काम जरूर
डर
एक और
करूंगी।
लगता है, डर लगता है क्या क्या
मामला,
किससे?
कर सकते हैं।
किससे?
वहीं पर जेल जा चुकी हैं आप, घर को लेकर कार्रवाई हो चुकी है।
अभी जेल से ज्यादा क्या डराएंगे मुझे?
नहीं, डराने के लिए तो अगर वाकई हो तो बहुत कुछ हो सकता है। धमकियां तो आपको एक से बढ़कर एक मिली हुई हैं।
धमकियां का उत्तर भी महिला हूं मैं, इतनी जल्दी तो नहीं डर जाऊंगी Uddhav Thackeray और Uddhav Thackeray की धमकियों से। कल तो खुलेआम मंच पर बोलते हैं मंदिर जाना जरूरी नहीं है, Hanuman Chalisa पढ़ना जरूरी नहीं है, तो अयोध्या क्या करने जा रहे हैं? वो भी तो मंदिर है। जब हनुमान के नहीं तो राम के कैसे हो गए?
वो भी सच्चे हिंदू हैं, वो भी यही क्लेम करते हैं।
वो तो बैनर पे लगा रहे हैं जी, हम बैनर पे नहीं लगा रहे, हम सच्चे हिंदू हैं।
हम्म।
एक,
सच्चे हिंदू तो बाला साहब के साथ चले गए
एक और इशू आपके पॉलिटिकल करियर में रहा है, आपके कास्ट सर्टिफिकेट को लेकर, जिस पर कोर्ट ने कह दिया था कि वो जो आपने कास्ट सर्टिफिकेट दिया था वो फर्जी है, लेकिन कोर्ट ने आपकी सदस्यता पर जो संसद में है उस पर कुछ भी नहीं टिप्पणी की। उसको लेकर क्या सफाई? क्योंकि इस पूरे मामले में सबसे ज्यादा शिवसैनिक जितने आते हैं वो उसी का रेफरेंस देते हैं।
जी। वैसे लड़ने की ताकत नहीं रही तो वैसे पकड़ो। जो कोर्ट में चीजें हैं वो कोर्ट निर्णय आने के बाद हम उस पर चर्चा कर सकते हैं। कोर्ट अपना काम अच्छे से करती है, कोर्ट को बताने की जरूरत नहीं है। कोर्ट गलत है ये संजय राउत बताते हैं कि अनदर रिलीफ स्कैम, जब हमको जिस दिन, जिस तारीख को बेल दी गई, उस दिन उन्होंने कहा कि अनदर रिलीफ स्कैम कोर्ट कर रही है। तो एलिगेशन तो वो कोर्ट पे लगाते हैं, हम तो कोर्ट का मान्य करते हैं, जो भी निर्णय आएगा उसके आदर हम जरूर करेंगे।
औरंगाबाद के नाम पर आते हैं, आज आपने फिर उस पर हमला किया Uddhav Thackeray पर। औरंगजेब की मजार पर अकबरुद्दीन ओवैसी जाकर फूल चढ़ाते हैं, संजय राउत कहते हैं ऐसे लोगों को हम माफ नहीं करेंगे।
औरंगाबाद
दूसरी तरफ संभाजी महाराज, वो खुद ही कहते हैं, जब भी ट्वीट करते हैं Uddhav Thackeray तो वो वही नाम लिखते हैं औरंगाबाद का।
महाराज
उन्होंने कहा कि मैं तो पहले से ही संभाजी से कह रहा संभाजी नगर, मुझे नाम बदलने की क्या जरूरत है। आपने पकड़ लिया कि वो तो नाम नहीं बदलना चाहते
उनके एजेंडे में था कि औरंगाबाद को आ, हम संभाजी नगर नाम देंगे। ये पहली बार हुआ है कि औरंगजेब के कब्र पे जाकर कोई बाहर का व्यक्ति आकर वहां पे फूल चढ़ाता है। जिस Maharashtra में संभाजी महाराज को मानने वाले लोग हैं, उनको भगवान करके पूजने वाले लोग हैं, उनके विरोधी को, उनके दुश्मन को जाके कोई उनके कब्र पे फूल चढ़ाता है, ये Maharashtra ने इससे पहले नहीं देखा। अगर बाला साहेब ठाकरे जीवंत होते तो उसी जगह पे, उसी कब्र में उस व्यक्ति को गाड़ के वहीं दफना देते थे। ये थी हमारी हिंदुत्ववादी की जिस बेस पे हमारा Maharashtra चलता है। और वो बोलते हैं आज कि औरंगाबाद को संभाजी नगर क्यों करना है, फिर आपने क्यों एजेंडे में लाया था, आपने क्यों भाषण दिए थे इस पे?
Uddhav Thackeray ये भी कह रहे हैं ना कि अब अब बाला साहेब जिन चीजों को लेकर आगे बढ़े थे, अब वो समय बदल गया है, अब उन चीजों की जरूरत नहीं है, उस तरीके से करने की उसको आवश्यकता नहीं है।
हाँ, मुझे लगता है दस जनपद मातोश्री के हिसाब से Uddhav Thackeray चल रहे हैं। बाला साहेब ठाकरे के विचार तो वो भूल गए, कौन सी मातोश्री नई आ गई है।
राज ठाकरे पे लेकिन आपने विचार नहीं दिए अपने, जो सवाल मैंने पूछा था।
मुझे लगता है वो अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं और हम अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं।
नहीं, वो आपको बाला साहेब की छवि से ज्यादा करीब लगते हैं या उद्धव ज्यादा करीब लगते हैं?
मुझे लगता है जो हिंदुत्ववादी की विचारधारा है वो उनके साथ ज्यादा अटैच दिखती है। ये तो कोई भी ना लड़ाई में थे ना मैदान में थे, ये तो इन्होंने टाइम का फायदा लिया तब मुख्यमंत्री बने हैं।
जो वो भी तो आंदोलन करने की बात कह रहे हैं, वो तो कह रहे हैं कि मैं ऐसे आंदोलन करूंगा और मेरे साथ ऐसे जनता जुड़ जाएगी जो उस वक्त तक चलती रहेगी जब तक हमारी मांगे नहीं मानी जाती हैं।
और सीट वो जीतते नहीं।
सीट वो जीतते नहीं है।
आ, जिस तरीके से कल बीएमसी के एजेंडे को लेके भाषण दिया Uddhav Thackeray जी ने, उस जगह पे पूरे Maharashtra से लोगों ने, लोगों को बुलाया गया। बीएमसी मुंबई की है और बुलाया पूरे Maharashtra से जनता को, लोगों को सभा के लिए। तो मुझे लगता है कमजोरी वहीं दिख जाती है। और खुद भाषणों में उनके नेता बोलते हैं कि पूरी Maharashtra से अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से लोग हमारे यहाँ आए। बात तो तुम बीएमसी की कर रहे हो, Maharashtra को क्यों इन्वॉल्व कर रहे हो?
अच्छा, राज ठाकरे का उठाया हुआ एक और मुद्दा जो कि मुझे लगता है अभी सिविक पोल्स में भी गर्म होगा, वो लाउडस्पीकर्स कहते हैं अजान की आवाज बंद होनी चाहिए लाउडस्पीकर पर मस्जिदों में। Navneet Rana इस पर क्या सोचती है?
मैं ये कहती हूँ कि मेरे धर्म का प्रचार प्रसार मैंने करना चाहिए, दूसरों ने क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए उस पर मैं चर्चा नहीं करती। मेरे धर्म का मैं प्रचार करूंगी।
आपके लिए मुद्दा नहीं है अजान लाउड स्पीकर पर का।
मेरे लिए मेरे धर्म का भी मुद्दा नहीं है, ये मेरी आस्था है।
आस्था पे काम करती हूँ, मुद्दे पे नहीं।
navneet rana एक निर्दलीय विधायक है, ये किसी की महत्वाकांक्षा तो हो नहीं सकती है कि मैं एक निर्दलीय विधायक अपनी पूरी जिंदगी बना, बनी रह जाऊं।
खास एमपी।
कोई पद की महत्वाकांक्षा होगी, कुछ सोचा होगा आगे, कोई फ्यूचर प्लान। इसीलिए जहां से हमने शुरुआत की थी, जो Anjana ने पहला सवाल आपसे पूछा था, मैं वहीं पर ले जाती हूं। navneet rana आगे क्या करेंगे, एक निर्दलीय सांसद या फिर आगे किसी सरकार का हिस्सा, शायद Maharashtra की मुख्यमंत्री की कुर्सी दिख रही हो, कुछ हो।
चलो आपके, आप, अ, महिला हो तो इतनी तो फेवर महिलाओं के तरफ से बनती है कि महिला के बारे में अच्छा सोचना, महिला के लिए लड़ना।
और ये भेष भी आपका देख रहे हैं।
जिस तरीके से सभी चैनल्स में अंदर थी, मुझे तो कुछ ज्यादा मैंने देखा नहीं, पर जो भी मैं आने के बाद बाहर सुना उसके लिए जब लगा मुझे कि नहीं, सही के साथ हर कोई है, देश में आज भी सही के हित में लड़ने वाले लोग आपके बिहाफ में अभी भी हैं।
हम्म।
navneet rana ने जब करियर की शुरुआत की तो बहुत सेवन स्टैंडर्ड से मैंने अपने करियर की शुरुआत की। बहुत, अ, जब कुछ समझता नहीं था तब मैंने बाहर अपने, अ, फ्यूचर को लेके, अपने काम को लेके बाहर मैंने कदम रख दिया था और आज तक सिर्फ काम कर रही हूँ। फ्यूचर का विचार करके या फ्यूचर में मैं क्या बनूंगी, क्या बनना चाहिए, कौन सा पोस्ट आना चाहिए, उस पर कभी विचार नहीं किया। आज का दिन मेरा खाली नहीं जाना चाहिए, आज मैंने पूरा दिन काम करना चाहिए। काम आज मुझे इंडिपेंडेंट एमपी बना के यहाँ तक लेके आया है और यही काम आगे अपना निर्णय खुद बनाएगा।
देशद्रोह का कानून जो आप पर लगाया गया है, अदालत में इस पर क्या जवाब होगा navneet rana का?
मुझे लगता है जब भी सरकार ने भी ये जवाब दिया है कि इसमें अमेंडमेंट्स लाई जाएंगी और अमेंडमेंट्स ला के इसे पार्लियामेंट में लाएगा, तब तक कि सुप्रीम कोर्ट ने इस पे स्टे दिया है कि सरकार के तरफ से इस पे जवाब आए, फिर इस पे निर्णय जी-, द-, किया जाएगा कि whether we have to keep this और वेदर वी हैव।
लेकिन देशद्रोह का आरोप जो आप पर लगा है उस पर आपका जवाब क्या है? क्या, क्या आपने देशद्रोह का जुर्म किया है?
आपको लगता है
तो अदालत को तय करना है, हम तो बस सवाल पूछ रहे हैं कि navneet rana का कोर्ट में क्या जवाब होगा?
अगर देशद्रोह करती, अगर देशद्रोह मैंने देशद्रोह के देश के अगेंस्ट कुछ किया होता तो शायद तीन महीने तो मिनिमम मैं जेल में रहती, उसके बाद बेल होती। अगर चौदह दिन में आपको बेल तेरह दिन में मिल जाती है तो कोर्ट ने खुद उस पर क्लियरिफिकेशन दिया है कि देशद्रोह इन पे बनता ही नहीं है। तो कोर्ट जब आपके हित में खड़े होके न्याय के बाजू लेके आपको ऑर्डर देता है तो मुझे नहीं लगता मुझे इससे ज्यादा कुछ बोलने की जरूरत है। आने वाले समय में हाई कोर्ट में जाएंगे और वहां पे भी अपनी न्याय की गुहार लगाएंगे।
नवनीत जी, इतिहास गवाह रहा है कि जो लोग जेल गए हैं वो बहुत बड़े व्यक्तित्व बन गए हैं। आप भी जेल होकर आई हैं, काफी दिन आपने वहां कष्टपूर्वक काटे। आप आगे अपने आप को बतौर सीएम, जैसा कि Shweta ने कहा कि सोचती हैं, देखती हैं, या फिर आपकी जनता प्रतिनिधि बनकर ही ये लड़ाई, ये संघर्ष, कभी Hanuman Chalisa का पाठ तो कभी कोई और जनता का मुद्दा, यही लेकर आप हमेशा कार्यरत रहेंगी?
मैं जनता के हित में लड़ने का ही सोचा है।
कोई भी ऐसी पोस्ट, कोई भी ऐसी पोजीशन आपके ध्यान में नहीं है, आपके मन में नहीं है जिसको लेकर आप काम कर रही हैं?
मैं किसी भी चीज को जनभाव से काम कर रही हूँ।
आप सिर्फ जनभाव से काम कर रही हैं।
अगर जिस मतदार संघ से, जिस डिस्ट्रिक्ट से मैं चुन के आती हूँ, वो डिस्ट्रिक्ट का इतिहास रहा है कि शिवसेना वहां पर कभी गिरी नहीं, और मोदी सुनामी में अगर चुन के आती हूँ तो भाव तो हर किसी को दिख गए कि मेरे भाव जनता के एम्बिशन के लिए काम नहीं करती, मैं लोगों की सेवा के लिए काम करती हूँ और आज भी काम कर रही हूँ।
आपका कोई एम्बिशन नहीं है।
मेरा सिर्फ यही टारगेट रहता है कि मैं दिन में मेरा टाइम मैंने किसी अननेसेसरी चीज के लिए वेस्ट नहीं करना चाहिए, लोगों की सेवा में हर क्षण मैंने काम करना चाहिए। फ्यूचर क्या होगा उसके लिए कौन काम करता है वो मतलब ही करते हैं, जैसे Uddhav Thackeray ने किया।
चलिए, आपको इस नए अवतार में हम लोगों ने देखा, जय श्री राम का नारा भी आपके इस अवतार में लिखा हुआ है, गदा भी है, हनुमान जी की तस्वीर भी है। अब आगे आप कौन से पर्वत पर चढ़ती हैं इसका इंतजार पूरे देश को रहेगा। आपने तमाम सवालों का जवाब दिया, बहुत धन्यवाद आपका navneet Rana.
Thank you so much, thank you.
धन्यवाद।